नमस्कार, स्वागत है आपका Him Rakshak चैनल पर। तो आज आपके लिए हम Video लेकर आए हैं REASONING के ऊपर। आपने इन क्वेश्चन को अच्छे से समझना है और एग्जाम्स में अच्छे से अटैम्प्ट करने हैं। जितना हो सके आप कम से कम टाइम यहाँ पर क्वेश्चंस को अटैम्प्ट करेंगे, ठीक है। ये जो भी ट्रिक्स बताई जाएंगी आपने वैसे ही फॉलो करनी है। चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, यदि T A I L O R को zero one nine two five eight के रूप में लिखा जाता है तो सी यू टी के लिए कोड क्या है। यहाँ पे आपने सी यू टी का कोड फाइंड करना है। पहले तो आपको एक बनाकर दिया गया है, दूसरा आपने खुद फाइंड करना है। देखिए ये कैसे करना है क्वेश्चन। पहले आपको पता होना चाहिए टी जो है लेटर्स जो अल्फ़ाबेट में होते हैं कौन से स्थान पर है। ये है आपका बीस, ट्वेंटी स्थान पर, ठीक है। और जो ए है आपका ये है वन, ठीक है। और जो आपका आई है वो है नाइन, एल है आपका ट्वेल्व नंबर पे, ठीक है। और जो आपका ओ है वो कौन से स्थान पर है, फिफ्टीन। और आर जो है आपका एटीन। अब किया क्या है यहाँ पर, देखिए ये जो आपको नंबर दिया गया है बनाकर, ये कैसे किया है, टू जीरो, टू डिजिट है यहाँ पे ट्वेंटी, तो इसको आपने मल्टीप्लाई कर देना है। अब ये सिंगल है, ये भी सिंगल है, यहाँ पे वन और टू है, इसको भी मल्टीप्लाई कर देना है। यहाँ पे वन और फाइव है, यहाँ पे भी मल्टीप्लाई कर देना है। यहाँ पे वन एंड एट है, यहाँ पे भी मल्टीप्लाई कर देना है, ठीक है। देखिए टू जीरो ज़ा जीरो वन, टू जीरो ज़ा जीरो वन नाइन, टू वन ज़ा टू, फाइव वन ज़ा फाइव एंड एट वन ज़ा एट। देखिए ये नंबर आपका फाइंड करके यहाँ पे निकल रहा है। वैसे ही आपने दूसरे वाले का निकालना है। चलिए दूसरे का कट का निकालते हैं अब। सी यू टी, यहाँ पर देखिए सी कौन से स्थान पर है, तीसरे स्थान पर, और यू कौन से स्थान पर है, इक्कीसवें, ठीक है। और टी कौन से स्थान पर है, बीसवें, ठीक है। थ्री, अब देखिए ये दो डिजिट है, डिजिट है ना, तो यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई कर देना है आपने। यहाँ पे भी दो है तो यहाँ पर भी मल्टीप्लाई कर देना है। देखिए क्या नंबर आ रहा है आपका, थ्री टू वन ज़ा टू, टू जीरो ज़ा जीरो। तो यहाँ पर थ्री हंड्रेड ट्वेंटी जो है आपका right answer, option number B is the correct. चलिए नेक्स्ट देखते हैं सेकंड नंबर पर। यदि एक अक्टूबर को रविवार हो तो एक नवंबर को क्या होगा, ठीक है। ऐसे क्वेश्चंस पूछे ही जाते हैं पेपर में, तो अच्छे से समझना है। देखिए कैसे आपने कम से कम टाइम लेकर इसको सॉल्व करना है एग्जाम में। देखिए पहले आपको पता होना चाहिए कि एक अक्टूबर यानी कि अक्टूबर में कितने दिन होते हैं, तो अक्टूबर में कितने दिन होते हैं, इकतीस, ठीक है। अब आपने क्या करना है, इकतीस में से वन माइनस कर लेना है और जो दिन बच रहे हैं वो आपने कहाँ लिखना है, यहाँ पे लिखना है। आपके कितने बचे, तीस दिन बचे, ठीक है। तो यहाँ पर हम तीस लिख लेते हैं। अब आपने क्या करना है, जो आपको दिया गया है फाइंड करने के लिए वो आपने लिखना है यहाँ पर वन।
इसका एज it is ही लिखना है आपने, एक नवंबर, ठीक है। अब इसको प्लस कर लें, थर्टी वन, और आपको पता है हफ्ते में कितने दिन होते हैं, सात। तो सात देखिए क्यों लिखा गया है, हफ्ते में सात दिन ही होते हैं क्योंकि दोबारा से वो रिपीटेड होने लगते हैं, ठीक है। तो सेम ही वैसे चल, चलना पड़ता है हफ्तों को, जैसे सोमवार से लेकर रविवार, तो यहाँ पर सेवन डेज ही लिखा जाता है, ठीक है। तो देखिए हमें कोई मतलब नहीं है किसी भी चीज़ से कट करने से, हमें किससे मतलब होगा यहाँ पे, रिमाइंडर से। सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, तो कितना रिमाइंडर बचेगा, थ्री। अब आपने इस रिमाइंडर का क्या करना है, थ्री जो रिमाइंडर बचा है यहाँ पर क्या दे रखा है आपको, रविवार, रविवार दे रखा है, तो रविवार यानी कि इसमें थ्री प्लस करने हैं, रविवार, सोमवार, मंगलवार और ये आया आपका बुधवार। तीसरे नंबर पर क्या आया आपका, बुधवार। तो तीन प्लस किए तो यहाँ पर जो है option number A is a correct, ठीक है, बुधवार is a correct answer. Third question देखते हैं, लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर जो है आपको थर्ड ट्रायंगल पर जो है एक नंबर बीच वाला सेंटर वाला नहीं दिया गया है, आपने निकालना है। कैसे निकालना है इसको आप मल्टीप्लाई करके देखते हैं पहले, फोर टू ज़ा एट और एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट। देखिए ये ऐसे तो निकल नहीं रहा है, इसको भी निकालेंगे तो नहीं निकलेगा। तो हमने क्या करना है, हमने पहले ऊपर वाले को मल्टीप्लाई करना है। देखिए कैसे करना है, सिक्स फोर ज़ा twenty four plus two is equal to twenty six, correct है। अब ये देखिए मल्टीप्लाई किया और लास्ट वाले को प्लस, ठीक है। जो हम फर्स्ट पे अप्लाई करेंगे वही हम सेकंड पे करेंगे और वही हम थर्ड पे अप्लाई करेंगे। जो मेथड यहाँ पे मल्टीप्लाई और एडिशन का हो रहा है लास्ट वाले पे भी वही अप्लाई करेंगे, तभी हमारा क्वेश्चन राइट होगा, ठीक है। तो यहाँ पे थ्री सेवन ज़ा twenty one plus five is equal to twenty six. अब आ जाते हैं लास्ट वाले पे, देखिए कैसे करना है, एट फाइव ज़ा forty plus four is equal to forty four. तो यहाँ पर जो है option number C is a correct, ठीक है। फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं, रमन कॉलेज से चलकर थ्री किलोमीटर पूर्व की ओर जाता है, फिर दाएं मुड़कर दो किलोमीटर चलता है, फिर से दाएं मुड़कर चलता है, अब उसका मुख किस दिशा में होगा। देखिए ऐसे पढ़कर आपको जल्दी से जल्दी आंसर नहीं आएगा जब तक आप स्ट्रक्चर नहीं बनाएंगे इसका। कैसे, आपने ये स्ट्रक्चर हमेशा याद रखना है। प्लस का साइन बनाना है पहले आपने, और देखिए यहाँ पे आपने ये चीज़ें याद रखनी है। ये है आपका पूरब, पश्चिम और उत्तर, दक्षिण, ठीक है। यहाँ पे देखिए रमन तो बैठ रहा है यहाँ पे, आपने खुद को बिठाना है यहाँ पे कि आप रमन हो। आप चलना शुरू करो पूरब की तरफ, पूरब की तरफ हमने चलना शुरू किया थ्री किलोमीटर। अब यहाँ पर हम बैठे हैं तो यहाँ पर हमारा जो ये जो है इधर को बायां है इधर को दायां है, तो हमने इधर को चलना है दाएं की तरफ। देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है, फिर वह दाएं मुड़कर दो किलोमीटर चलता है, तो दो किलोमीटर चला लिया हमने, ठीक है, दाएं की तरफ। अब यहाँ बैठे हैं हम, तो अपने आप को अज्यूम करके रखना है, फिर आपका क्वेश्चन ये सॉल्व होगा। अब यहाँ पे बैठे हैं तो देखिए फिर वो क्या हुआ कि दाएं मुड़कर चलता है, तो दाएं आपका ये है, अब देखिए ये किस दिशा में है, स्ट्रक्चर को देखें और फिर समझें। स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग यहाँ पर है आपकी पश्चिम दिशा, तो यहाँ पर जो है आपका option number D is the correct, ठीक है, पश्चिम, this is the correct answer. Okay, बस आपने ये स्ट्रक्चर याद रखना है, इसी के साथ आपके सारे क्वेश्चन निकलेंगे। अगर आपको ये स्ट्रक्चर याद नहीं है, नोटबुक पे बना लें साइड में क्वेश्चन के साथ ही, और इसको आपने याद रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं फिफ्थ क्वेश्चन। यदि एच आई डी ई चौदह सौ चालीस के बराबर है तो वी आई डी ई किसके इक्वल होगा? तो आपने बताना है ये सेम वही चीज़ जैसे फर्स्ट पे फॉलो करा है वैसे ही आपने इसका भी नंबर निकालना है। तो यदि पहले जैसे हमने फर्स्ट क्वेश्चन किया है तो आपको पता है कि डिजिट कैसे निकालते हैं कि ये कौन से स्थान पर है, ये कौन से स्थान पर है, ये कौन से स्थान पर है। यदि किसी बच्चे को नहीं समझ में आ रहा है तो देखिए ए बी सी सबने लर्न करी है, ए बी सी डी। देखिए अगर हमने डी निकालना हो तो यहाँ पर देखिए वन टू थ्री फोर, तो इसका नंबर कौन सा है फोर। इसके लिए हम कौन सा डिजिट लिखेंगे फोर। आगे ई, ई के लिए कौन सा लिखेंगे फाइव। देखिए one two three four five, जो भी ये स्थान पे आता है उसी तरीके से हम इसके डिजिट लिखते हैं, ठीक है। अब चलिए क्वेश्चन शुरू करते हैं। H I D E is equal to चौदह सौ चालीस, ये कैसे बना, बनाते हैं इसको। देखिए एच कौन से स्थान पर होता है आपका एट नंबर पर, ठीक है। आई नाइन और डी फोर और ई फाइव। अब इसको क्या करना है, आपने मल्टीप्लाई कर देना है। फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी मल्टीप्लाई एट नाइन ज़ा सेवेंटी टू। अब इसको मल्टीप्लाई करके आपका आएगा चौदह सौ चालीस। चल गया पता। अब आपने नोटबुक पे नोट कर लिया है, चलिए इसको भी निकाले साथ में ही। वी आई डी ई को सेम स्ट्रक्चर फॉलो करना है, ठीक है। तो अब मैं ये इरेज कर रही हूँ, इसको निकालते हैं अब हम। डब्ल्यू को, डब्ल्यू का कौन सा स्थान है, ट्वेंटी थ्री नंबर पर है ये, ठीक है। आई नाइन नंबर पर है, डी फोर नंबर पर है, ई फाइव नंबर पर है, ठीक है। अब इसको मल्टीप्लाई कर लो आप। मल्टीप्लाई करने पर देखिए ये पीछे वाला जो है फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी एंड मल्टीप्लाई नाइन one hundred eighty multiply twenty three. अब इसको मल्टीप्लाई करके आपका क्या आएगा, इकतालीस सौ चालीस, ये आपका आंसर आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ऑप्शंस में, option number A is the correct. Multiply करके देखिए सब बच्चे, ठीक है। इकतालीस सौ चालीस जो है आपका राइट आंसर है यहाँ पे। अब आपने क्या करना है, जो भी आपको यहाँ पर ट्रिक्स बताई गई हैं वैसे ही आपने एग्जाम में फॉलो करनी है और देखिए आपके क्वेश्चंस कैसे निकलते हैं, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। फाइव क्वेश्चंस आपने भी साथ साथ में ही सॉल्व किए होंगे। हो सके तो आप जैसे दिशा वाले क्वेश्चंस हैं तो उसके आप टर्म चेंज करके टू की जगह थ्री या थ्री की जगह फाइव करके उस तरीके से आप दिशा को भी चेंज करके वो सॉल्व कर सकते हैं प्रैक्टिस के लिए, ठीक है। तो आज की क्लास में ये फाइव क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। नेक्स्ट वीडियो के साथ हम जल्द लौटेंगे। प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा। Thank you for watching.